अब दोस्तों स्वागत है पोटरेनिक स्टार इसपे मैं हूँ आर के सिंग तो दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं वेजड वेंगल पॉटरेनिक स्टूडेंट्ट है एंड फस्सेमिस्टर में पढ़ते हैं तो फिर आपको पता लग गया है कि आपका जो सिमिस्टर ए ही होने वाले हैं April महीने में होने वाले हैं इसका notification भी जारी कर दिया गया है official website में ठीक है तो आप लोग का जो board है उसका जो official website है वहाँ पर आपको ये notification मिल जाएगा इस notification में ये साप साप बताया गया है जो internal assessment होगा seasonal subjects का ठीक है तो वो होगा एक से साथ तारीक के बीच चलो मैं लिग देता हूँ internal assessment वो क्या होगा फॉस्ट एप्रिल से फॉस्ट एप्रिल से 7 अप्रिल तक ठीक है अब आप लोग ये पूछेंगे कि साथ दिन से ये अग्जाम चलेगा क्या नहीं ये maximum वण एक से दो दिन का होता है ठीक है कि एक से दो दिन में ये complete हो जाएगा इसी बीच में आपका college आपको डेट देगा and इसी बीच में किसी एक दिन या फिर किसी दो दिन ये खतम हो जाएगा ठीक है तो यह हो गया internal assessment and internal assessment किसका होगा सेशनल सब्जेक्ट सेशनल सब्जेक्ट बोले तो क्या जो semester में जो subjects का exam होता है वही होता है हमारा सेशनल सब्जेक्ट ओके नाउ अभी हम लोग बात करेंगे external external assessment के बारे में वो होगा आपका 8th April से जैसे की notice में बताया गया है 8th April से 18th April तक ठीक है और यह exam भी maximum 1 से 2 दिन चलेगा ठीक है दो दिन में आपके सारे subjects का exam खतम हो जाएगा तो इसी इन दिनों के बीच में किसी एक दिन आपको date दिया जाएगा ठीक है and generally हमारे बगत क्या होता था कि एक ही दिन में सारे subjects का external लिया जाता था and internal भी वैसा ही होता था एक ही दिन में कतम ठीक है मतलब सुबह 10 बजे चले जाओ साम को 5 बजे तक कतम हो जाता यह सारे exam तो दो दिन का बात है यहाँ पे एक दिन यहाँ पे एक दिन ऐसा हमारा होता था ओके एंड जो आपका theoretical exam है theoretical theoretical exams वो 22 April से 28 April तक खतम हो जाएगा ठीक है मतलब क्या देखने को मिल रहा है कि यह जो पूरा April महिना है दोस्तों दिस इज एक्जाम का महिना ठीक है बिलकुल April का महिना जो है exam का महिना है कौन से students के लिए वेस्ट वेंगल पॉर्टेटनिक students के लिए ठीक है ना तो यह है notice जो की जारी कर दिया गया है अगर आप लोग नहीं जानते थे तो यहाँ से देख लिजे कि आपके पास कितना time रह गया है ठीक है अभी मैं थोरा सा आपको guidelines दे देता हूँ कि क्या क्या करना है क्या क्या नहीं करना है ठीक है पहले देखो पहले तो यह जो internal assessment है आज कितना तारीख है 30 March है ठीक है मतलब एक तारीख आने में और एक दिन बचाए हमारे पास तो सबसे पहले आपको क्या करना है सबसे पहले आपको जो आपके applied physics lab chemistry lab यह होते है न तो इसके practical copy आपको बना लेना है ठीक है practical खाता जो होते है उसको बना लेना है उसको अच्छी तरह से लिख लिजे and अगर कोई assignment दिया गया है कोई teacher कोई class teacher अगर आप लोग को कोई assignment दिये हैं तो assignment को पूरी तरह से लिख लिजे अच्छी तरह से उसको binding करके ready करके रख लिजे ओके यह आपको काम करना है उसके बाद आपका रहता है क्या वाक्सॉप वाक्सॉप में जितने भी वाक्सॉप कराए गए हैं उसके अलग-अलग copy रहेगा जैसे कि मैं बताता हूँ आपको अच्छा यह पहले इडिज कर देता हूँ तो बताने में easy रहेगा मैं आपको सारे चीजे बताना बताना चाहता हूँ भी तो सारे चीजे में बताऊंगा आपको क्या क्या करना है क्या क्या नहीं करना है यह कम time है क्योंकि थोड़ा सा planning के साथ चलेंगे तो फिर हमारा पास जो परने का time है वो जादा मिल जाएगा अगर आप लोग इन सभी चीजों में उलजे रहेंगे तो time निकल जाएगा कब निकल जाएगा आपको पता भी नहीं चलेगा ओके तो internal assessment के लिए पहले आपको ready होना है internal assessment के लिए internal assessment के लिए आपको ready होना है इसमें क्या करना है जो lab के जो lab के जो practical practical notebook जो है वो आपको लिखके ready करना है ठीक है अब lab आपका जिनरली तो दो है applied physics lab and applied chemistry lab एक और lab है जो कि communication skill का lab तो उसमें कोई teacher लिखने को देता है कोई teacher नहीं भी देता है मतलब अगर दिया है communication skill का lab लिखने के लिए दिया गया है तो वो भी ready करना है अगर नहीं दिया है तो कोई बात नहीं बाकी दो लेब आपको रेडी करना है एपलाइड फिश्फ वान का लैब होगा ठीक है? एपलाइड केमिश्ट्री का लैब होगा इन दोनों का क्या करना है? जो एक्सप्रिमेंट होगे उसका पैक्टिकल कॉपी बना लेना है एंद उसको अच्छी तरह से सजा लेना कोवर टरहा लगा के सजा लेना है लाँ अगर कम्यूनिकेशन schreiben का को कि मेसन इंग्रीज अगर लब को पोई लफनी को दिया है तो फिर उसको भी ऐड़ी करना है तो यह हो भी हो गया होगा अगर कोई सब्जेट नहीं हुआ है तो वो भी इसी इंटर्नल एसेस्मेंट के बीच सब्मिट करना है तेक है वो डेट आपको कॉलेज से बताया जाएगा तो एसाइंमेंट को कंप्लीट कीजे जो भी एसाइंमेंट बाकी है ओके तो यह हो गया आपका कि आता है जैसे कि आता है आपका करपेंटरी मतलब हूड सॉप है ठिक है जहां पर लक्री का काम सिखाया जाता है ठीक ना यह एक किया जाएगा दूसरा होता है हैakि ऐ्लिक्ट्रिकल साप i Are Electrical साप जहां पर आपको आफिैंग इन्स्रुमेंट के कहने हैं जो टूलप्राक्या 225 आपको बनाना है टीके तीसरा होगा वेलिंग सॉप ये वे डिंस ओप सutioc ti постоянно और क्यों जोड़ा आपको यह मैसीन सॉप दिया जायेगा मैं दिसको आपको करणा βर कराया गया तो फिर कराना अगा नहीं कर आख दो फूर बात नहीं ठीक है जो फी वार्ग्स भी जो भी practical copy लिखना है ना वो college से बताया जाता है ओके ठीक है और पाच्वे में forging solve आता है आपका forging solve ठीक है तो आपके college में जो भी कराया गया है सिर्फ उनका ही उनसे भी subject का ही क्या करना है उनसे भी solve का ही आपको practical copy ready करना है ठीक है अब ये तो हो गया हमारा ready अब एक और चीज जो रहता है वो होता है बहुत ही important जो की होता है drawing seed ठीक है drawing seeds तो आपके college में अगर drawing सिखाया गया है drawing class कराया गया है तो वहाँ पर जो drawing सिखाया गया है ना उसी का seed बनाना है ठीक है अगर आप लोग already बना चुके हैं teacher के पास signature मिल गया है teacher के साथ teacher का signature अगर आपको मिल गया है तो कोई बात नहीं वही seat हो जाएगा final seat वही seat क्या हो जाएगा final seat हो जाएगा otherwise आप लोग final seat बनाएंगे ठीक है जो भी drawings आपको सिखाया गया है college में उसका final seat बनाना है ऐसे छे से साथ जो है seat आपको ready करना है ठीक है छे से साथ seat ready करना है ओके ठीक है तो यह सभी लेके आप जाएगा कहां पर internal assessment exam देने के लिए वहाँ पर क्या क्या बोला जाएगा आपको पहले तो जो भी subject का आप exam देंगे अलग-अलग subject का अलग-अलग teacher रहेगा वहाँ ठीक है और teacher के पास जाएंगे तो आपको पहले सब्मिट करना है अपना copy चो practical copy या फिर assignment आप लोगों ने बनाए है वो सब्मिट करना है सब टीचर जी जो है वो देखेगा देखने के बाद आपको कुछ सवाल पूछा जाएगा कुछ जो सवाल पूछा जाएगा ठीक है कहां से related वही topics related जो आपको कराया गया है जो आप अपने copy में लिखे हैं ठीक है उसी से उसी topics related आपको सवाल पूछा जाएगा अगर आप लोग सही answer देते हैं तो आपको full marks तो मिल जाएगा ठीक है full marks मिल जाएगा या फिर थोड़ा सा कम मिल जकता है मतलब 10 में से 8-9 आपको मिल जाएगा अगर आप लोग answer नहीं भी कर पाते हैं यह सभी चीज आप लोग ready करके ले जाते हैं अच्छे ड्रेसिंग में आपका युनिफर्म है वह अच्छे मतलब मेंटेन कर रहे हैं अम की लिए वा नंबर होता है गलगनी ठीक है ट्यक्हैं हो गया हमारा इंटर्न सब्सक्राइब के लिए सभी रेडि करना है अब बात करेंगे हम लोग und permettre दौसरी इ milligram लोगuba लेंगे internal assessment में क्या खुद के college के teacher ले रहे है exam and external assessment में दूसरे college के lecture आएंगे and आपका exam लिया जाएगा ठीक है बाकी बिल्कुल process जो है बिल्कुल same रहेगा ठीक है तो ये हो गया हमारा external assessment and internal assessment तो ये सारी चीज़ा आपको ready करना है ठीक है तो time के अंदर इसको कर लिजे बढ़ना फिर अगर नहीं कर पाए time के अंदर तो फिर नंबर जो है वो कट हो जाएगा ओके क्योंकि इन सभी चीज़ों में बहुत सारे नंबर है इंजिनियरिंग या फिर पॉर्टेक्निक के अगर पॉर्टेक्निक में यह सभी चीज़े जो है मेंटेन करना बहुत जरूरी है दोस्तों प्रैक्टिकल्स वाक्स ओप ठीक है जो भी लैब्स होते हैं जो भी एसाइन्मेंन होते हैं वो अगर सही से सही टाइम पर करेंगे ना तो आपका मांग जो है अच्छा यह सब्सक्ति हरे ना चीज़ें अगर किव लोग याप तेंगे या फिर ap क्या करेंगे बोलो इसको सही से नहीं करेंगे सजय धंक से आप लोग सय टाइम से सब्सक्राइब करेंगे तो आपका माउस भी बहुत कम हो है तो ऐसा नहीं करना है ऑके इसा में होगा है एक तो फिजिक्स कैमेस्ट्री मैथे मैटिक्स और आता है आपका कम्यूनिकेशन इसकील इंग्लिस ओके दरन आता है ढोई टॉइंग इग्जाम कैसा होता है रुइंग शाहिएंग जो से आपको 20 करना है कुछ ऑप्संस दिया जाएगा जैसे कि 20 में 20 करना है तो आपको 25 थभी से दिया जाएगा तो सीख लिए वरना एक्जाम में आप लोग नहीं कर भाएंगे एक्जाम में कैसे करेंगे दूसरों के देख के बहुत है उसके बाद प्रैक्टिस कर लेते हैं तो हो जाएगा झालो तो अभी क्या करते हैं अभी मैं इस वीडियो को जिसलिए बनाया था कि आप लोगों ने कहा था कि सर एक्जाम बहुत करीब है तो थोड़ा सा कुछ questions हमें बता दीजे ताकि हम लोग prepare कर पाएं तो उसी के लिए ये वीडियो suit हुआ है और मैंने आज क्या किया कि applied chemistry के जो first chapter है उस चैप्टर का कुछ important questions देने वाला हूं अगर आप लोग ने इस चैप्टर को अच्छी तरह से नहीं पर रहे हैं तो फिर यह सभी questions को आप लोग पर के जाए इन में से बहुत सारे question आपको मिल जाएगा question paper में देखने के लिए और मैंने बहुत analysis करके इसको set किये हैं ठीक है यह सब सभी question जो मैंने लिखे न यहाप यह बहुत analysis करने के बाद मिला है जो सभी important topic है previous years के questions मैंने सब को देखके यह सभी questions जो है set कि हैं अभी मैं आपको एकिक करके देता हूँ ठीक है वो आप क्या करिए कि अपने copy में इन सभी questions को लिखके रखिए ठीक है एंड इन सभी question का आप लोग क्या करिए एंसर लिखके प्रिप्यर करिए इसको ठीक है अच्छे तरह से याद करिए चलो तो हम लोग स्टार्ट कर रहे है क्या एप्लाइड गैमेस्ट्री का इंपॉर्टन questions तो आज अब लोग बात करेंगे चैप्टर वन पर चैप्टर वन चैप्टर वन क्या है एटोमिक स्ट्क्चर ओके आटोमिक स्ट्क्चर से कुछ important questions की बात करेंगे तो सबसे पहला क्या है डिफाइन आटम एटम क्या होता है और उसके साथ what are the fundamental particles of an atom एक एक एटम के अंदर क्या क्या फंडमेंटल पार्टिकल रहता है तो हम जानते है तीन फंडमेंटल पार्टिकल रहते हैं कि इलेक्ट्रों चार्ज्च क्या है नीट्रन का चार्ज है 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 इन सभी के मास याद रखना है किया इसने डीकोबर किया बस यह सभी जी से सौट्सेंस के लिए आपको याद ही तो दूसरा दूसरा governed देखो एक्सप्लीन रदर फोड है अभी एल उडिका झिंद काisième इक मॉडल है यह आपको याद रहना है Rutherford's Atomic Model Basically ये कम ही बार पूछा गया है लेकिन पूछा गया है Previous Year में भी पूछा गया है ठीक है Explain Rutherford's Atomic Model ओके ये हो गया तीन माग का सवाद इसमें आपको Rutherford जी ने जो Experiment करा है उसके बाद जो Conclusion हमें मिला है ठीक है जो उसने जो Model दिये हमें उसके बाद में बात करना है ठीक है चलो एंड तीसरा कुशिशन चले आते हैं Write the Limitations of Rutherford's Atomic Model ठीक है तो Rutherford जी के Atomic Model है वो पूरी तरह से Success नहीं हो पाया था कुछ कमिया रह गया था ठीक है वो सभी कमिया क्या है कहा पर Rutherford जी का Atomic Model Fail हुआ था उसके बारे में लिखना है ठीक है Maximum यहाँ पर Mark पूछा जाएगा 2 या फिर 3 ये भी दो या फिर 3 का पूछा जाएगा अगर 3 पूछा जाता है तो थोड़ा सा रही ज्यादा लिखेंगे अगर 2 पूछा जाता है तो हम लोग उसको दो पॉइंट या फिर 3 पॉइंट देंके छोड सकते हैं यह बागी हो गया चार नमडर क्वेशिन पे घजुन बात करें गे अभी बोर्स model के बारे में बोर्स आट मिक मोडल के बारे में states the postulates of Bors Atomic model ठीक है एक फेरे प्रक्णampa यह सवाल रहे है तीन माग का सवाल, तेंके दोस्तों, चलो, पाच्वा कुशिण, अब ये बोर जी का अटोमिक मोडल आ गया, बोर जी का अटोमिक मोडल भी सक्सेस नहीं हो पाया था, तो क्या वो कम्या रहे गया था, वो भी तो पूछा जाता है, तेंके, वट आर दा, वाट आर दा, ड्रॉवेक्स, ओफ बोर जी का अटोमिक मोडल, ओगे ये भी, दो या पिर तीन माग का सवाल हो सकता है, ठीक है, तो आप लोग तीन मान के चलिए, तो तीन आपको लिखना है, तीन ड्रॉवेक लिखना है, अभी देखो, जो ड्रॉवेक है और जो लिमिटेश है, वो सेम चीज है, ठीक है, ड्रॉवेक लिमिटेशन, आपको जो भी यहाँ पर दिया जाए, पुशिन में, आपको समझ लेना है कि हमें यहाँ पर क्या लिखना है, ठीक ना, चलो, ओके, तो नाओ, लेट्स गो तो तो दा, नेक्ट क्वेस्टिन देट इस, is, derive Heisenberg's uncertainty principle, derive Heisenberg's uncertainty principle and mention its significance, चीक है, तो यह रहेगा तीन माग का सवाल, या फिर दो माग का भी रह सकता है, ओके, derive Heisenberg, Heisenberg's uncertainty principle है, वो क्या है, उसका significance क्या है, उसका तात पर यह क्या है, ठीक है, तो आप लोग, क्योंकि आप लोग सभी लोग जो है, मैं ओस बेंगल क्योंकि स्टूडेंट है, तो मैक्सिमम स्टूडेंट बैंगली होंगे, बैंगला तो आता होगा ना सबको, तो मैंने क्या करा, कि मैंने ओस बेंगल के लिए, एक अलग सा चैनल, ओपिन किया हूँ, ठीक है, तो वहाँ पे मैं इन सभी फिलाल इस चैनल में मैं उस चैनल पर करूँगा, चलो, तो उस चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, अगर वेजब लोग के स्टूडेंट है तो, आपका पर अबेगे मिन गर्ट सिर्णल करें, इस चैनल को आप लोग सिस्क्राइब करके रखिये जो लोग है वह सेम लोग है ठीक है तो यह चैनल को आप लोग सर्च करें इसको सबस्क्राइब करके रखिये पास तारी के बाद हम लोग यहां पर eight Channel पर मैं जो important question का series रहेगा उसका explanation करेंगे ठीक है ना बाकि आप लोग जो है अपना काम करते रहिए आपका काम क्या है अभी अभी जो मैंने अभी भी बताया आप लोग को वो सबी चीजे आपको ready करना है time के अंदर and ready हो जाने के बाद आपको अपना जो परहाई है वो continue रखना है क्योंक अगर इन सब्सक्राइब को अच्छे तरा से देख लेते तो आई थिंक आज हम लोग अपसूस नहीं करते अच्छा एक्जाम देते तो बिल्कुल आप लोग अपना परही जो है continue रखिए है question number seven question number seven what is deep्रॉगली इक्वेशन what is what is d ग्रॉपली से क्वेशन डी बअब लीजिक एक्वेशन क्या है यह रहेगा दो मापका दी बअग जी ने क्या बताए है एंड जो इक्वेशन उन्होंने दिये है ना ठेक है उसका हमें यहाँ पर लिखना है उसको लिखना है तो यह साथ कुछिन हो गया साथ कुछिन के बाद मैं थोरा सा जो है puisque फ्रल्ड्म टो एक्वेशन उसक्षा एक ओ गया के है आनो इना हुँत अर Creat प्रेंश चाने जो हमेशन एक्वेशन ए में वह calcium है उसक्षिन between between orbit and orbitals to orbit and orbitals के बार में परना है तो तें माग का सवाल है एन उसका difference परना है तो यह साथ हो वेस्ट कोशेशन में से अगर मैं बताऊ अगर मैं इसका ranking karu to this is the most important question is come a five-star data on school ticket and limitation could three-star data heisenbach ko two-star data okay school one-star data who and this is or again five-star question together and you're happy rather for gps don't know why one-star question तो ठीक्षे चलो तो यह आठो नेक्स में जाम करते हैं नेक्स में ताइम जो है निकल राय हमारा और भी बहुत सारे क्वेशन है एक एक करके सभी क्वेशन को मैं दे देता हूं तो आप लोग इस चैप्टर को थोड़ा बहुत प्रिप्यर कीजिए ऑगर आप लोग एक्जाम अच्छा देना चाहते हैं तो थोड़ अभी जो है मैनत स्टार्ट करना होगा आपको मैनत जो ज्यादा मेहनत करेगा उसको ज्यादा अच्छा रिजल मिलेगा कि सक्सेस का जो की है वो क्या है बोलो हार्ड वर्क चाहिए आप लोग जितना भी स्मार्ट बन जाए ना ठीक है जितना भी स्मार्ट बन जाए ना हार्ड वर्क का आपको करना ही है फिलाल अभी जो है हमारा जेनरेशन चल रहा है किस तरफ स्मार्ट वर्क की तरफ तो smart work में भी आपको hard work करना है तेक्षा है hard work का कोई तोर नहीं है अभी तक कोई तोर नहीं निकला है चाहिए आप कितना भी talented हो आप अगर महनत नहीं करेंगे तो आप पीछे रह जाएंगे क्योंकि महनत करने वाला आगे निकल जाएगा आपसे वो continuously महनत कर रहा है कोई बंदा जो है वो मान लेते हैं average student है वो continuously महनत कर रहा है और जो talented बंदा है वो आलसी करके वो ऐसे सो सो के इधर उदर घूम के अपना time जो है क्या कर रहा है लॉस कर रहा है तो देखो अब जो बच्चा जो student continuously महनत कर रहा है इसको तो कुछ result मिलेगा न यह तो आलसी हो गया हमारा talent है इसके पास लेकिन एक ऐसा time आ जाएगा कि परने का भी इसको time नहीं मिलेगा मतलब कल परेंगे कल से start करते हैं तो ऐसे करते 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 उसका time निकल जाएगा आखिर में एक दिन बचेगा एक दिन में पूरा किताब क्या परसकता आएगा नहीं जो बच्चा एक महीने से पर रहा है उसको तो कुछ return में मिलेगा न वो जो महनत कर रहा है तो यह बात को ध्यान पर एक है ठीक है चाहिए आप जितना भी टैलेंटेट हो थोड़ा सा महनत करना है ठीक है चलो 9th question पे चले आते 9 number question क्या है write down the names and symbols of quantum number अच्छा यहाँ पर मैं इसको simply लिख दे रहा हूं what what is quantum number what is quantum number quantum numbers what is quantum numbers what is quantum numbers right sorry write their symbol their name and symbol symbols and also mention their significance significance significant significance okay ठीक है तो quantum number क्या है इसके बारे में परना है what are the quantum numbers and quantum number कितने है उन सभी के नाम उन सभी का symbol and significance क्या है कि कौन सा quantum number एक atom के बारे में क्या बताता है ठीक है तो वो हमें यहाँ परना है इस सवाल को कही तरह से पूछा जा सकता है तो आपको सवाल परने भी होंगे अच्छी तरह से सवाल को समझना होगा कि क्या पूछा गया है quantum numbers के बारे में पूछा जाएगा लेकिन इस तरह से पूछा जाएगा किस तरह से क्या पूछा गया है आपको समझना है तो सवाल बहुत तरह कि क्या जा सकता है जैसे कि यहाँ पर माल लेते हैं what are the types of quantum number तो हम लोग जानते हैं बेसिकली हो टाइफ है quantum तो वह लिखना है ठीक है आपको बताया गया है कि जो एंगुलर quantum number है वह एलेक्ट्रोन के बारे में क्या बताता है मतलब एक एक अटम में उसका सिग्नीफिकन्स क्या है तो वो लिखना है मतलब जो सैकंड क्वांटम नंबर है समसीद्यार क्वांटम नंबर तो उसके बारे में हमें लिखना है कि वो एक अटम के बारे में क्या-क्या बताता है तो इन सभी चीजों को इन सभी questions को ना मैं वहाँ पर explain करूंगा फिलाल हम लोग questions को लिख लेते हैं वीडियो का link जो है बर रहा है वोगे ज्यादा बात नहीं करेंगे and question number 10 का कह रहा है what do you mean by orbitals what do you mean by orbitals orbitals and the distribution distribution of electrons distribution of electrons इन सबसेल यह सबसेल में electron का distribution कैसे होता है and the orbitals होता क्या है ठीक है question number 11 देखो state the archa polish exclusion principle state paulis exclusion principle paulis jika jo principle tha bullet night state state paulis exclusion principle which proper explanation ठीक है proper explanation मतलब यहाँ पी कुछ इस तरा से पूछा जाएगा अगर आपको simply यह पूछा गया है कि paulis exclusion principle को लिखो ठीक है तो आपको पावली जी का जो exclusion principle है वो तो लिखना ही है उसके साथ आपको एक्जांपल भी देना है and उसको explain भी करना है this is the smart answer ठीक है ओके अगर कोई principle पूछा जाता है ना तो डायरे का आप लोग principle ना लिखे principle लिखने के साथ साथ उसका एक्जांपल भी आप लोग दे दिया करें तो बहतर रहेगा आपके लिए ठीक है इससे examiner जो है इंप्रेस हो जाते हैं तो आपको ऐसा ही करना है यह है smart answer smart answer देने की तरीका आपको प्रिंसिपल भी लिखना है एक्जांपल भी देना है उसका simply आपको explanation भी कर देना है बस time तो उतना ज़्यादा नहीं लगता है न कि देखो 60 mark का exam है आपका आपको time कितना मिलेगा बोलो बहुत ज़्यादा टाइम देगा ठीक है 60 मार्क के लिए अगर मैं मानता हूं कि एक एक मार्क के लिए कि दू मिनिट लग रहा है तो आपको 120 मिनिट में आइधिंक exam खतम हो जाना चाहिए लेकिन एक्शुल एक्जाम में इससे भी ज्यादा टाइम दिया जाता है तो आपके पास बहुत ज़्यादा टाइम रहेगा तो किसी किसी question को थोड़ा ज्यादा भी लिखते है न तो इससे time आपका time का जो कमी है वो नहीं रहेग अगर आप लोग ज्यादा भी लिख देते हैं तो टेलनुमर क्वेश्चिन चलो यह हो गया पावलिशास्टूशन प्रिंसिपल अभी होगा क्या स्टेट हुन्स रूल रूल ओफ मैक्सिमम मॉल्टीप्ली सिटी ठीक है हुन्स जी का जो रूल है एलेक्ट्रोनी कन्फिगरेशन में वह भी आपको यहाँ पर लिखना है स्टेट से लिखने के लिखने के लिए इनमें से कोई कूछा जाता है इसको बहुत जादा बार पूछा गया है ठीक है इसको भी दो तीन बार पूछा गया है अगर आप लोग प्रीवेस यह की क्वेशन देखेंगे ना तो आपको पता चल जाएगा यह सभी जो है पूछा गया है और मैक्सिमम क्वेशन जो मैंने यहां पर लिखा ठीक है वह सभी के सभी पूछा गया है चलो फोर्टीन नंबर क्वेशन देखते हैं फोर्टीन क्वेशन है आपका वाट इज आयोन ठीक है वाट इज आयोन एंड इट्स टाइपस टाइपस भी आपको याज अपना है आयोन दू तरह के होते हैं कैट आए न आयोन ओके आयन क्या है वह आपको परना है फिट्टीन नमबर क्वेशन चले आते हैं राइट डाउन दा करेट इलेक्रोन आपको लिखना है और यहाब मैं बताना चाहता हूं कि जो एलेक्ट्रोनिक कान्फिगरेशन है वो ाप लोग थोरा सा पैक्टिस करके जाए मैक्सिमम जो पूछा जाता रहे है और है क्रोमियम और कॉपर एंड एफ टू एफ प्लस रे यह जालता पूछा जाता है क्योंकि इसमें थोरा सा ट्रीक होते हैं ठाल है इसलिए यह को आप लोग अच्छे तरह से देख के जाएगा six number question चले आते हैं six number question पर क्या है राइट दा इलेक्ट्रोनिक configuration इलेक्ट्रोनिक configuration ओफ सी यू कोपर ठीक है एफी प्लास टू एफी प्लास थ्री एल प्लास ठीक है तो यह मैंने कुछ दे दिया इसको पैक्रिस कर दीजिए गा एंड पूछा तो बहुत तरह के जाते हैं कैल्सियम सिलिकॉन यह सभी आप लोग लिखिएगा ओके नाओ चलो अभी और कुछ सवाल बचे हैं उसको देख लो दर उसके बाद हम लोग कर दो कि कि कुछ सबस्दाइग ओके ह से लिखज़ कि कुछ सुर में तरह का तरह कि लोग न्हादाए लोग चालो अब कि इए जाए वह अच्छा तो अगला कुश्चिन क्या है I think 19 नंबर होगा ये और सॉरी ये 17 नंबर होगा 70 नंबर कुश्चिन क्या है और नेम दा इलिमेंट फीच है जो नू नीटरन ऐसा एक इलिमेंट का नाम बताओ जिसमें कोई नीटर नहीं होता ठीक है सॉर्ट कुश्चिन है इंपोर्टेंट है 18 नंबर कुश्चिन हो एक नंबर कुश्चिन क्या है नेम दा एलिमेंट विच है नू एलेक्ट्रो नाइट नवर क्वेश्चिन चलो जाते हैं विच इस बैस ओन वोर इस्टेवल को एक स्टेवल है क्या थे प्लास टू और ही धी प्लास टे इन दोनों में से कौन जागा इस्टेवल है ऐन उसके साथ इदर को लिख के दिया जाएगा explain it explain okay so in don't have a congera stable and this is the most asked question is called boho jala bar pooch area okay now 20 number question what is isotope what is isotope what is isotopes okay and give example isotope yeah example 21 number question what are the uses of isotopes isotope uses can I take it which isotope said you can be bought sorry come okay let's just example data on carbon 14 carbon 14 into a certain thing together do you see this is the isotope carbon isotope this is isotope radio carbon dating के लिए इस्तमाल करते radio carbon dating क्या है अगर आप लोग पूचेंगे तो इसका सवाल इसका जवाब क्या है कि radio carbon dating में हम लोग पुराने चीजों का जो उसका जो एज है वो निकालते हैं कि यह कितना दिन पुराना है यह सारी चीजे कितना दिन पुराना है तो वह हम लोग radio carbon dating से पता करते हैं तो उस पर्पस के लिए यूज होता है और कुछ ऐसे आइसो टोप सोते हैं जो की medical में cancer treatment करने के लिए ट्वाइब treatment करने के लिए यूज क्या जाता है तो आपको कुछ यूज़ेस देखके रखना है नाओ और आपको इधर आई सोटन आसो टोण आय्ज़ेस नबर से लिक् eco नबर कर निकाला जाता है सिन जानते हैं मास आंबर में चुohl क्या होता है मास्तलिक होता एक प्रोटन प्लास están ठीक है फोटन प्लास नुटन होता है और फिस एक स्टेबल झालटू इसल एलिमेंट और ऑग्या होता है तो आपको इन फॉर्मूला से यह पूशा जाएगा की अगर एक एक element का अगर एक element का atomic number यह है तो कितने एक्ट्रोन प्रेजन्ट है कितने Newton प्रेजन्ट है ऐसे आपको पूछा जा सकता है ओके ठीके ना तो यह भी आप लोग थोड़ा सा देखके रखें बस यह कुछ हो गया हमारा पहले चैप्टर से इन सब्सक्राइब करेंगे उसके बाद नेक्स चैप्टर ऐसे सारे चैप्टर को हम लोग डिसक्रस करने वाले हैं ओके तो दोस्तों अपना पराएब बिल्गुल करते रहो एक्जाम बहुत करीव आ चुका है और मैंने जो पहले बताया आपको वो सभी चीजे वो सभी चीजे फटा फट से रेडिय करो मतलब आपके पास ज्यादा ताइम तो है नहीं ठीक है एक से दो दिन है बस आज अगर स्टार्ट करते हैं तो कल परसु के अंदर वो कंप्रेट हो जाना चाहिए क्योंक सकता है तो आपको ओल्वेस प्रिप्यर रहना है सारे प्रैक्टिकल कॉपी सारे लैब के कॉपी सारे वाक्सप के कॉपी ड्रोएंग सीट सभी के सभी बिल्कुल रेडि करके रखिये ओके ठीक है ना चलो मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए अपना क्या लखना और पराई परावर करते रहना ओके थैंक यू बेरी माच